राजस्थान में वैसे तो त्रहत्रय की खिचड़ा बनते हैं जैसे बाजरे का खिचड़ा, बूंग चावल खृत्रय की और दहान की खिचड़े बनते हैं लेकिन गेहु और मॉंग का खिचड़ा बहुत ही अलग होट स्वाधिष्ट बनता है खास कर ये आखा तीज पर बनाया जाता है और बीका निर में तो बहुत ज़्यदा बनता है मैंने यहां गेहूं ली है उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे या पानी का छीटा लगा देंगे थोड़ा सा पानी छीटे से थोड़ा से ज़्यदा हमें डालना है गेहों को अच्छे तरह से इसमें मिला करके पाने को कम से कम दो घंटे के लिए ऐसे ही भीगने देंगे जब गेहों अच्छे से भीग जाएगे फूल जाएगे तो उसके बाद इसका छिलका उतारना बहुत आसान हो जाएगा आपके पास ओंखली या माम दस्ता है तो आप उसमें डाल करके इसे कूट करके इसका छिलका अलग कर सकते हैं मेरे पास यहां मिक्सी है तो मैं इसमें जार में डाल करके और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा गुमा गुमा करके इसका छिलका उतारना है इस तरह से अगर लगातार गुमाया तो गेहों पूर चायेगी दलिया बन जाएगा इसका अब एक बरतन में या आपके पास छाज है तो उसमें डालें और इसे मसल लें थोड़ा सा ताकि छिलका इसका अलग हो जाए इस तरह से मैंने या मसल लिया है और इसे इस तरह से हटकार लगा करके इसका छिलका अलग कर लेंगे छिलका उतारने से खिचड़ा बहुत ही क्रीमी बनेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें बहुत ही स्वाधिस्ट बनेगा अब मैंने पूरा अच्छे से छिलका इसका उतार दिया है और एक प्याली फुल भर करके मैं यहां गेहूं ले रही हूं और गेहूं के पांचवे हिस्से के बराबर मैंने यहां मोंग लिये हैं लगों पांच हिसे गेहूं के छटा हिस्सा मोंग का और जो गेहूं है उसके प तक चुछ तो हैं तो दाला है और पानी में डाल स्कुराइब है energy वृ creek लिए नहीं के लिए लग बगया पर इसे पांच से चह सिटि लगाएंगे ताकी इसमें खिचड़े करने तो रहेी तो टब लेका लिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले सब्सक्राइब करें और उसके बाद बैल आइकन जरूर दबाएं ताक कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले अब हम इसे गर्मा गरम किचड़े को सर्व करेंगे उपर से डालेंगे खुब सारा देशी घी मैं यहां गाये का देशी घी इसमें डाल रही हूँ उपर से शक्कर डालेंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और किचड़ा घी और शक्कर ये सारी चीज़ें का पानी और प्याज का अचार और गिहूं का किचड़ा बहुत शोक से बनाते हैं बहुत ही रूची कर खाते हैं तो आज की मेरी ये रेसेपी आपको कैसी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर्ट करें आप भी बनाएं खाएं और खिलाएं इन्जोई